हेलो दोस्तों, मैं Poonam Sha उम्मीद classes के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत कर रही हूँ। कंजंक्शंस हम पढ़ रहे हैं। आज हमारी कंजंक्शन की लास्ट क्लास है, उसके बाद हम प्रैक्टिस करेंगे इसी टॉपिक की। तो तैयार रहिए सभी सीखने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम करेंगे adverb clause of condition. Adverb clause of condition में कौन-कौन से कंजंक्शंस आते हैं वो आप लिख लीजिए। Adverb clause of condition. Adverb clause of condition का मतलब होता है कि जो आपको शर्त सूचक जो शब्द होते हैं वो आते हैं आपके एडवर्ब क्लॉज ऑफ कंडीशन में। अब देखिए, पहला जो है आपका वो है इफ या वेदर, ठीक है। दूसरा है आपका प्रोवाइडेड that, तीसरा है आपका अनलेस और चौथा है आपका इन केस। <clears throat> इसका हिंदी अर्थ भी आप लिख लीजिए, यदि तो। प्रोवाइडेड that का मतलब होता है बशर्त, अनलेस का मतलब होता है, अनलेस का मतलब होगा आपका यदि नहीं, यदि नहीं। इन केस का मतलब होता है यदि ऐसा हो, यदि ऐसा हो। तो ये जो सारे जो आपके चारों जो कंजंक्शंस हैं ये एडवर्ब क्लॉज ऑफ कंडीशन को रिप्रेजेंट करते हैं, कंडीशन को बताते हैं। तो पहला है आपका इफ या वेदर। पहले हम इससे रिलेटेड question कर लेते हैं। तो जब इफ your weather जो है जब ओपन कंडीशन में दिया हुए हो, पहले बात कर लेते हैं इफ या वेदर की। यदि तो, यदि तो, तो इफ या वेदर में सबसे पहले तो आप लिखिए कि जब ये, जब सेंटेंस, जब sentence open condition, open condition में हो, तो ओपन कंडीशन में हो तो इफ या वेदर, इफ या वेदर के बाद वाला क्लॉज, बाद वाला क्लॉज प्रेजेंट सिंपल टेंस में होगा, प्रेजेंट सिंपल टेंस में होगा तथा सेकंड क्लॉज, तथा सेकंड क्लॉज फ्यूचर सिंपल में होगा, फ्यूचर सिंपल में होगा। ये चीज़ तो आपको क्लियर हो गई कि ओपन कंडीशन सेंस है तो क्या होगा। अब इफ या वेदर का यूज, अब वेदर को कब लगाते हैं, इफ को कब लगाते हैं, तो इसका भी आप नियम लिख लीजिए। जब सेंटेंस में, जब सेंटेंस में क्लॉज के लास्ट में, क्लॉज के अंत में और नॉट दिया हुआ हो, और नॉट दिया हो, तो इफ के स्थान पर, या सीधा ही लिख लो वेदर का यूज करेंगे, तो वेदर का यूज करेंगे, वेदर का यूज करेंगे। क्लियर है आपको? ओपन कंडीशन सेंटेंस में हो तो क्या होगा और वेदर का यूज हम कब करेंगे, मेन इंपॉर्टेंट बात इसमें यही है। अब हम आते हैं एग्जाम्पल पे। एग्जाम्पल लिखिए, you will, you will pay attention to your goal, you will get success, you will get success. यानी कि तुम अपने उद्देश्य पे, जब यदि तुम अपने उद्देश्य पर ध्यान लगाओगे तो तुम्हें सफलता मिलेगी। तो ओपन कंडीशन सेंस आपको दिया हुआ है, तो कैसे बनाओगे? If, if you, if you pay, if you pay attention, if you pay attention, attention to your goal, फिर कॉमा लगाएंगे, you will, you will get success. तो देखिए ओपन कंडीशन में था, तो यहाँ पर तो आपने क्या लगाई, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और यहाँ पर क्या है, फ्यूचर टेंस। यहाँ पर क्या है, फ्यूचर टेंस का यूज किया है। नेक्स्ट है you will, you will help me और not, you will help me और not, I will, I will not help you. तो देखो वेदर का सेंस आ गया यहाँ पे। तो अब आप और नॉट का सेंस किस में आ रहा है, इस वाले सेंटेंस में आ रहा है, तो क्या आएगा, whether, whether you, whether you, whether you help me और not, whether you help me और not, I will not help you, I will not help you. तो वेदर से आप इस तरह से जोड़ सकते हैं सेंटेंसेस को। आगे नेक्स्ट सेंटेंस आप लिखिए, नेक्स्ट सेंटेंस लिखिए, you will support me और not, I will win the election, I will win the election. तो देखिए तुम मुझे सपोर्ट करो या नहीं करो, सपोर्ट करोगे तो भी मैं ही जीतूंगा, नहीं करोगे तो भी मैं ही जीतूंगा। तो और नॉट आ रहा है तो वेदर का यूज करेंगे आप, कैसे लिखेंगे, whether, whether you, whether you, whether you support me और नॉट, फिर कॉमा लगाएंगे, I will win the election, I will win the election. Clear हुआ आपको इफ या वेदर से? अब देखिए जैसे You will, you will work hard, you will become, become an IAS. तुम, तुम कठोर परिश्रम करो, तुम आईएएस बनोगे। यदि तुम परिश्रम करोगे तो तुम आईएएस बनोगे। तो क्या आ जाएगा, इफ से लिखोगे, if you, if you work hard, if you work hard comma you will, you will become an IAS, you will become an IAS. तो दोस्तों ये तो इफ और वेदर से था। नेक्स्ट लिखिए, ये तो फर्स्ट था आपका। <clears throat> नेक्स्ट लिखिए, प्रोवाइडेड दैट, बशर्ते की, बशर्ते की। अब देखिए सेंटेंस से ही आपको पता चल जाएगा। एग्जाम्पल है, I can, I can absolve you, I can absolve you, you do not commit, you do not commit the offence again. यानी कि एब्जॉल्व का मतलब होता है कि मैं तुम्हें मुक्त करा दूंगा, मैं तुम्हें मुक्त करा सकता हूं बशर्ते कि तुम दोबारा अपराध नहीं करोगे। तो कैसे बनाओगे देखिए, I, I can absolve you provided that, बस फुल स्टॉप को हटाना है आपको, provided that you do not, you do not, you do not commit offence again. Next example देखिए इसमें, नेक्स्ट एग्जाम्पल है I can give you, I can give you, I can give you money, you give me a check, you give me a check. मैं तुम्हें पैसे दूंगा बशर्ते कि तुम मुझे चेक दो। तो क्या बन जाएगा देखिए, I can, I can give you money provided that, provided that you give me, you give me a check, you give me a check. Clear हुआ आपको? यहाँ पर आपका जो कंजंक्शन है वो क्या आ रहा है, प्रोवाइडेड दैट। ठीक है, फुल स्टॉप को हटा करके क्या लिखा है, प्रोवाइडेड दैट लिखा है, बाकी कोई चेंज नहीं है। नेक्स्ट देखिए थर्ड नंबर पर अनलेस, यदि नहीं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। हमने अनटिल पढ़ा था, वो टाइम की बात करता है, और अनलेस किसकी बात करता है, कंडीशन की बात करता है। किसकी बात करता है, कंडीशन की बात करता है कि यदि नहीं। ठीक है, तो अब देखिए इसमें सबसे पहले तो आप कुछ जो इम्पोर्टेंट इसके बारे में जो पॉइंट्स है वो नोट डाउन कर लीजिए। अनलेस स्वयं नेगेटिव है, ये नेगेटिव सेंस देता है, और जिस क्लॉज में, जिस क्लॉज में अनलेस का, अनलेस का यूज होगा उस क्लॉज में, उस क्लॉज में नॉट का यूज नहीं करेंगे, नॉट का यूज नहीं करेंगे, नहीं करेंगे। इतना आपको क्लियर हुआ? ठीक है, अब एग्जाम्पल देखिए, यानी कि अनलेस के बाद वाले क्लॉज में आप नॉट नहीं लगाएंगे। नेक्स्ट देखिए, you will not work hard, you will not become an officer. ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ रहा है कि यदि तुम परिश्रम नहीं करोगे तो तुम ऑफिसर नहीं बनोगे। तो यदि नहीं का सेंस कौन देता है? अनलेस देता है। तो यदि नहीं वाला किस किस वाले क्लॉज में यूज करोगे आप? फर्स्ट वाले क्लॉज में। तो कैसे करोगे देखिए, unless, unless you, unless you work hard, open condition है तो वही सेम चीज चलेगी जैसे इफ यू और वेदर में की थी हमने। अनलेस यू वर्क हार्ड, फिर आप कॉमा लगाएँगे, you will not become an officer, you will not become an officer. Clear है? इसी को ही आप कैसे कर सकते हैं, अनलेस बीच में भी आ सकता है, दूसरे तरीके से भी आप कर सकते हैं। कैसे करेंगे लिखिए, you will not become, become an officer unless बीच में आ जाएगा, अनलेस, अब क्या आएगा, you work hard, you work, you work hard. तो इस तरह से भी आप कर सकते हैं। एग्जाम्पल एक है लेकिन ये दोनों तरीके से ही आप लिख सकते हैं। तो देखिए अनलेस के बाद वाले क्लॉज में हमने नोट यूज नहीं किया है। अब देखिए आपके एग्जाम में question कैसे आ सकता है, क्योंकि अनलेस वाला इंपॉर्टेंट है वेरी वेरी। तो एग्जाम में question कैसे आएगा, अब जैसे एग्जाम में कैसे आएगा, unless you will not invest money, you will not gain profit, no error.
तो देखिए अब आपको यहाँ पर बोल दिया इसने कि किस ऑप्शन में गलती है, किस ऑप्शन में गलती है, तो ये आपको बताना है। तो A option is this, B option, C option या डी ऑप्शन, कौन से ऑप्शन में गलती है ये आपको बताना है। तो रॉन्ग आंसर कौन सा है आपका, एरर है कि नहीं है, पहले तो आपको ये जानना है। तो हमने अभी सीखा कि अनलेस के बाद वाले क्लॉज में, जिस क्लॉज में अनलेस है उस क्लॉज में क्या नहीं आना चाहिए, नॉट नहीं आना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे नॉट आ गया जो कि क्या है, रॉन्ग है। तो आपका राइट आंसर क्या हुआ, ए, यानी कि सेंटेंस क्या बनेगा, इसी सेंटेंस को लिख रही हूं मैं, unless, unless you, unless you invest money, unless you invest money, you will not, you will not gain profit. तो एग्जाम में जो question आते हैं वो इस तरह से ही आते हैं और कंफ्यूज करते हैं कि ये भाई ये नॉट कहाँ से आया, तो ये आपका नहीं आएगा। यू इन्वेस्ट ओपन कंडीशन है, तो आपको किसका यूज़ करना है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही यूज़ करना है। इतना आपको क्लियर हुआ। देखिए अब लास्ट एंड फाइनल है आपका, इसमें कौन सा बचा हुआ है अब फोर्थ नंबर, इन केस। इसका मतलब क्या होता है, यदि ऐसा हो। ठीक है, वेरी वेरी इजी है ये तो, आपको एग्जाम्पल से ही समझ में आ जाएगा। Take your lunch box, you may feel, you may feel hunger, you may feel hunger. तो देखिए इसमें अब आपको लगाना है इन केस, तो कैसे लिखेंगे, टेक योर लंच बॉक्स, अब फुल स्टॉप को आप हटाएंगे, क्या लिखेंगे, in case, in case you you feel hunger. तो इन केस लगा दिया तो मे लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ऐसा हो का सेंस कहाँ पे आ गया, इन केस में ही आ गया, तो मे लगाने की जरूरत है क्या, नहीं जरूरत, तो ये भी हट जाएगा और इसकी जगह पे क्या आ जाएगा, इन केस आ जाएगा। क्लियर? अब देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल लिखिए इसमें, टेक एन अम्ब्रेला इट मे, इट मे रेन। तो देखिए इसका कैसे बनाएंगे आप, वेरी इजी। टेक एन umbrella in case, in case, in case it rains. Clear है आपको? ओपन कंडीशन सेंटेंस है, मे का सेंस किस में आ गया, मे का सेंस किस में आ गया आपका, इन केस में ही आ गया। तो दोस्तों ये तो थे एडवर्ब क्लॉज ऑफ कंडीशन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो है मैंने आपको बता दिया। ये जो अनलेस वाला है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना ही रखना है, ये कंडीशन को बताता है। अनटिल और अनलेस को अब आप साथ में देख करके कंपेयर करिए, और अब इसकी हम प्रैक्टिस भी हम जा-, चालू करेंगे ताकि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी इंपॉर्टेंट question है वो सभी हम इसमें आपका रखेंगे उस सेशन में, ताकि आप कंजंक्शन की जो तैयारी है वो अच्छे से कर सकें। Correct form of the verb में भी क्या होता है कि कंजंक्शंस के क्वेश्चंस डाल देते हैं, फिर वो बोलते हैं कि correct form of the verb आप बताइए इसमें से, तो वो भी मैं आपको उसमें बताऊंगी। तो चलिए नेक्स्ट क्लास में हम मिलते हैं। थैंक यू सो मच।